तो गाइस स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में और जैसे कि आप सब जानते हैं money in the bank अब काफी ज्यादा करीब है। तो ऐसे में इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ money in the bank के betting odds की, यानी betting odds के अकॉर्डिंग किस मैच का क्या रिजल्ट होने वाला है, Roman Reigns and Solo Sikoa versus the Usos के मैच का क्या रिजल्ट होगा, यहाँ पर Seth Rollins versus Finn Balor के मैच का क्या रिजल्ट होगा, सारे मैचेस की यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है Aman, आप देख रहे हैं wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं हमारे the American Nightmare Cody Rhodes versus Dominik Mysterio के मैच की। तो यहाँ पर कोडी रोड्स के साथ Odds माइनस सेवन हंड्रेड है, वहीं डोमिनिक मिस्टीरियो के साथ Odds प्लस फोर हंड्रेड है। तो क्लियरली यहाँ पर कोडी रोड्स फेवरेट है इस मैच को जीतने के। और अगर आपको नहीं पता जिसके Odds कम होते हैं उसके यहाँ पर जीतने के चांसेस ज्यादा होते हैं, यानी कोडी रोड्स का हम देख ही रहे हैं यहाँ पर माइनस सेवन हंड्रेड है और डोमिनिक मिस्टीरियो के प्लस फोर हंड्रेड है। तो कोडी रोड्स अपने में यहाँ पर फेवरेट बन जाते हैं इस मैच को जीतने के, और betting odds का भी यही कहना है। तो गाइस अगले मैच की बात करें तो ये होगा हमारे the visionary revolutionary Seth freaking Rollins versus Finn Balor के बीच। और यहाँ पर betting odds का फासला बहुत ही ज्यादा है क्योंकि सेथ रॉलिंस यहाँ पर माइनस टू थाउजेंड से आ गए हैं, वहीं फिन बैलर के पास जो Odds है वो है प्लस सेवन हंड्रेड, यानी सेथ रॉलिंस पूरी तरह से फेवरेट है इस मैच को जीतने के। और betting odds के अकॉर्डिंग इस मैच को पूरी तरह से जीतने वाले हैं सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस। फिन बैलर के यहाँ पर काफी कम चांसेस हैं। Women's money in the bank ladder match की बात करें तो इसमें भी Odds काफी कमाल के देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पर जीतने की लिस्ट में जो सबसे ऊपर नाम है वो है इयो स्काई का, जिनके Odds है यहाँ पर माइनस फोर हंड्रेड। इसके बाद नाम आ रहा है बैकी लिंच का, जिनके Odds है प्लस थ्री फिफ्टी। इसके बाद नाम है यहाँ पर तीसरे नंबर पर बेली का, जिनके Odds है प्लस फाइव हंड्रेड। तो ऐसे में इयो स्काई के यहाँ पर सबसे ज्यादा चांसेस है कि वो यहाँ पर women's money in the bank जीतने वाली है। उनके बाद यहाँ पर बैकी लिंच का नाम है और तीसरे नंबर पर नाम है यहाँ पर बेली का, इनके भी यहाँ पर चांसेस है money in the bank को जीतने के। तो देखते हैं guys women's money in the bank को कौन जीतता है, आप कमेंट करके बता सकते हैं आपके हिसाब से उसका विनर कौन होने वाला है। तो गाइज अब बात कर लेते हैं यहाँ पर men's money in the bank ladder match की, जिसके हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं यहाँ पर Damian Priest, Butch, LA Knight, Shinsuke Nakamura, Ricochet, Santos Escobar और अब इस मैच में लोगन पॉल भी जुड़ चुके हैं। तो ऐसे में अगर इस मैच के हम यहाँ पर betting odds को देखें तो सबसे ज्यादा चांसेस यहाँ पर एलए नाइट के हैं कि वो यहाँ पर money in the bank match जीतने वाले हैं, क्योंकि वो माइनस टू हंड्रेड के Odds के साथ लिस्ट के टॉप पर हैं। दूसरे नंबर पर नाम है लोगन पॉल का, जिनके Odds है यहाँ पर प्लस वन ट्वेंटी फाइव और तीसरे नंबर पर नाम है डेमियन प्रीस्ट का, जो कि प्लस वन फिफ्टी के साथ तीसरे नंबर पर बने हुए हैं। तो ऐसे में betting odds के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा चांसेस यहाँ पर एलए नाइट के ही लग रहे जीतने के। इसके बाद लोगन पॉल के भी चांसेस हैं और तीसरे नंबर पर यहाँ पर डेमियन प्रीस्ट के भी चांसेस हैं। तो देखते हैं guys men's money in the bank match कौन जीतता है, आप कमेंट करके बता सकते हैं आपके हिसाब से ये मैच कौन जीतना चाहिए। तो गाइस अब हम यहाँ पर अपने आखिरी मैच की बात कर लेते हैं, यानी the tribal chief head of the table Roman Reigns and Solo Sikoa versus the Usos का मैच। और गाइस इनकी स्टोरी लाइन ने क्या ही कमाल का टर्न लिया है, क्या ही कमाल की स्टोरी लाइन चल रही है और ब्लड लाइन पूरी तरह से टूट चुकी है। लेकिन अगर हम यहाँ पर betting odds को देखें तो betting odds यहाँ पर बहुत ही ज्यादा शॉकिंग है, क्योंकि वो फेवर कर रहे हैं यहाँ पर दी ऊसोस का, क्योंकि दी ऊसोस के Odds यहाँ पर माइनस वन फिफ्टी है, वहीं Roman Reigns and Solo Sikoa के Odds प्लस वन हंड्रेड टेन है। तो आप देख ही सकते हैं दी ऊसोस के यहाँ पर कम odds हैं, यानी उनके जीतने के ज्यादा चांसेस हैं। और शायद दी ऊसोस के जीतने के चांस इसलिए भी ज्यादा होंगे क्योंकि अगर Roman Reigns and Solo Sikoa जीत जाएंगे तो इस स्टोरी लाइन को आगे बढ़ाना थोड़ा सा मुश्किल होगा और ऐसे में दी ऊसो जीतते हैं तो स्टोरी लाइन आगे बढ़ते रहेगी, क्योंकि Roman reigns ऐसे हार के बाद चुप तो नहीं बैठेंगे। तो गाइस ये थे money in the bank के betting odds. कुछ मैचेस के betting odds अभी आए नहीं है, फ्यूचर में आएंगे तो मैं आपको बता दूंगा। बाकी आप कमेंट करके बता सकते हैं क्या आपको भी वही लगता है जो कि betting odds के हिसाब से रिजल्ट आ रहे हैं, या फिर आपका ओपिनियन कुछ और है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।